नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं Class 9 हिंदी की हमारी वर्कशीट नंबर 41 यानी कार्यपत्रक संख्या 41 को। यह आपकी 18 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट रहेगी। आज की इस इंपॉर्टेंट वर्कशीट में हम व्याकरण में बात करेंगे समास की। समास क्या होता है, समास किसे कहते हैं, समास की पहचान क्या होती है, समास कितने प्रकार के होते हैं, समस्त पद क्या होता है, समास विग्रह क्या होता है, ये सब कुछ हम आज की इस वर्कशीट में समझने वाले हैं। लेट्स बिगिन, चलिए शुरुआत करते हैं हम आज की इस वर्कशीट की। सबसे पहले हमें समझना कि समास क्या होता है। जैसे हम कई बार आपस में बातचीत करते हैं तो बातचीत की सुविधा के लिए, सुविधा मतलब आसानी से अपनी बातचीत को रख पाएँ, या फिर प्रभाव दिखाने के लिए, जैसे इंग्लिश में बोलते हैं ना इफेक्टिव कम्युनिकेशन, वैसे ही हिंदी में भी हम प्रभावशाली तरीके से अपनी बात को रख पाएँ। इसके लिए हम क्या करते हैं कि कई बार हम वर्णों या शब्दों को जोड़ करके नए नए शब्द बना लेते हैं। ओके, जैसे मान लीजिए टिकट के लिए घर है, उसको मैंने बोल दिया टिकट घर। नीला है जो कमल, नील कमल। ओके, तो ये क्या हो गए, नए शब्द हो गए। अब देखिए नीला है जो कमल, वो बोलते उसकी बजाय नील कमल ज़्यादा अच्छा लगता है ना, सुविधा भी होगी, बोलने में भी छोटा हो गया। ओके, तो ऐसे जो शब्द होते हैं जो दो वर्णों या दो या से दो या दो से अधिक शब्दों के जोड़ से बनते हैं या योग से बनते हैं, उनको बोलते हैं यौगिक शब्द। ठीक, अब जो समास है हमारा वो भी यौगिक शब्द है। जैसे उपसर्ग हो गए, प्रत्यय, संधि, समास, ये सभी यौगिक शब्द है। अब यहाँ तक एक चीज़ तो समझ में आ गई कि समास यौगिक शब्द है और समास में भी दो या दो से अधिक वर्ण या शब्दों का योग होता है। ठीक, अब समास क्या है समझना तो हमें समास को है ना कि समास क्या है। तो दो या दो से अधिक, जो दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, दो या तीन शब्दों या पदों को जोड़ने से जो छोटा रूप बनता है, छोटा रूप बन गया ना, जैसे नीला है जो कमल, नील कमल हो गया, दस है जिसके आनन या मुख, दशानन हो गया, छोटा रूप बन गया, तो इसी को हम समास बोलते हैं। यानी कि शब्द को छोटा करना, संक्षिप्त करना है, वो समास कहलाएगा। यानी समास का अर्थ क्या हो गया, समास का अर्थ हो गया छोटा करना, संक्षिप्त करना, शॉर्ट करना, उसे हम समास कहेंगे। ठीक, यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया, उदाहरण दिया गया। उदाहरण के लिए रसोई के लिए घर। अब रसोई के लिए घर है, इसको हम छोटा करेंगे। छोटा करने के लिए क्या करेंगे, हम विभक्ति के लिए को हटा देंगे, हम बोल देंगे रसोई घर। ओके, ये समास कहलाएगा। ये जो प्रक्रिया है इसको हम समास कहेंगे। और जो नया शब्द बना ना रसोई घर, इसको बोल सकते हैं हम समस्त पद या फिर इसको सामासिक शब्द भी कह सकते हैं। ओके, इसको क्या कह सकते हैं, समस्त पद या फिर सामासिक पद कहेंगे इसे। अब जो हिंदी में समास होते हैं और संस्कृत में समास होते हैं उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। जो संस्कृत में समास होते हैं उसमें दो या दो से अधिक पदों का प्रयोग किया जाता है, आमतौर पे दो से अधिक पदों का प्रयोग किया जाता है, तो इसलिए वो थोड़े से कठिन होते हैं। जबकि हिंदी में अधिकांश जो समास होते हैं उसमें दो ही पदों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए हिंदी के जो समास होते हैं वो पहचानने आसान होते हैं, बनाने आसान होते हैं। और एक और चीज़ इसमें समझिए कि जो समास होता है, जैसे रसोई के लिए घर है, ये जो आपका शब्द बना, इसमें जो पहले वाला पद है, पूर्व पद है, प्रथम जो पद है, उसको हम प्रथम पद कहेंगे। पहले वाले पद को, रसोई को क्या कहेंगे, प्रथम पद कहेंगे या पूर्व पद कहेंगे। और जो दूसरा पद है उसको हम कहेंगे उत्तर पद। ठीक, पहला पद प्रथम पद कहलाएगा या पूर्व पद और दूसरा पद उत्तर पद कहलाएगा। अब पदों में समास के साथ साथ कभी कभी वर्णों में भी संधि हो सकती है। और एक और चीज भी आपको समझना है कि अब जैसे रसोई घर बन गए तो ये समस्त पद हो गए। अब इसी समस्त को पद को हम ज्यों का त्यों कर दें, यानी कि ऐसे कर दें रसोई के लिए घर, तो इसको हम कहेंगे समास विग्रह। क्या कहेंगे? समास विग्रह कहेंगे। ठीक, तो यहाँ तक हमने समझ लिया कि समास क्या होता है कि इस शब्दों को या फिर वर्णों को जोड़ करके नए शब्द बनाना ताकि वो संक्षिप्त हो जाएं, बोलने में आसानी हो, उसे इस प्रक्रिया को हम बोलेंगे समास। ठीक, अब हम समास के प्रकार की बात करेंगे कि समास के कितने भेद होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। तो समास मुख्य तौर पे छह प्रकार के होते हैं। पहला है अवयवी भाव समास। अब अवयवी भाव जैसे नाम से पता चला है कि समास में जो पहला पद होता है वो प्रधान होता है, पहला पद जो होता है वो अवयव होता है, पहला पद जो होता है वो उपसर्ग होता है। अब जैसे कई सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आएगी कि प्रधान होता है, चलिए नहीं समझ में आई छोड़िए इसे। पहला पद अवयव होता है, यानी कि अवयव होता है, उसमें लिंग वचन का कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये भी नहीं समझ में आया, छोड़िए इसे। एक चीज़ तो समझ में आती है, पहला पद उपसर्ग होता है। उपसर्ग समझते हो ना, उपसर्ग मूंछ की तरह होते हैं जो आगे लगते हैं किसी शब्द के, एक नया शब्द बनाते हैं जिसका नया अर्थ निकलता है। ओके, तो जो अवयवी भाव समास होता है उसमें पहला पद उपसर्ग होता है और उसके साथ नया शब्द जुड़ा होता है। ओके, जैसे ए, आ, अनु, प्रति, हर, भर, नी, निर, यथा, यावत, जैसे यथाशक्ति हो गया, प्रतिदिन हो गया, प्रतिवर्ष हो गया। ओके, हो गया ना। तो ये क्या है, पहला जो पद है वो उपसर्ग है। तो जहां पर पहला पद उपसर्ग होता है वहां पर जो नए शब्द बने होते हैं उनको हम बोलते हैं अवयवी भाव समास। ओके, इसके साथ एक और भी चीज है कि जहां पर एक ही शब्द का दो बार प्रयोग किया जाता है वहां पर भी अवयवी भाव समास होगा। जैसे घर घर, प्रत्येक घर, एक ही शब्द को दो बार प्रयोग में लिया तो यहाँ पे घर घर का मतलब प्रत्येक घर हो गया, तो प्रत्येक किसमें आएगा, प्रति जो शब्द है वो अवयवी भाव समास में आएगा। ठीक, तो यहाँ पर पहला हो गया हमारा अवयवी भाव समास। इसमें जो पहला पद होता है वो प्रधान होता है, पहला पद है वो उपसर्ग होता है, और इसमें अगर दो शब्द एक बार, दो शब्द है वो एक साथ आते हैं, बार बार रिपीट होते हैं, तब भी वहां पर अवयवी भाव समास होगा। अब एग्जाम्पल देखिए, उदाहरण देखिए, जैसे आ जन्म, जन्म पर्यंत, आ, आ यहाँ पे क्या उपसर्ग है ना, तो यहाँ जन्म पर्यंत हो गया इसका, तो ये आ जन्म है, ये आपका अवयवी भाव समास है। यथावधि, यथावधि मतलब अवधि के अनुसार, तो यहाँ पे यथा है, ये क्या है, ये भी यहाँ पर आपका उपसर्ग है। यथाक्रम, यथा भी यहाँ पर उपसर्ग है क्रम के अनुसार, तो ये आपके हो गए अवयवी भाव समास। ठीक, अब दूसरा होता है तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में इसके विपरीत होता है, इसमें दूसरा पद प्रधान होगा। अवयवी भाव में पहला पद प्रधान था, इसमें दूसरा पद प्रधान होगा, यानी कि विभक्ति या कारक चिन्ह होते हैं उनका लिंग वचन दूसरे पद के अनुसार लगेगा, यानी कि दूसरा पद होगा उसके अनुसार हम लगाएंगे कि का लगाना है, की लगाना है, लिंग है, वचन है, वो किसके अनुसार लगाएंगे, दूसरे पद के अनुसार। इसमें कर्ता और संबोधन, कर्ता ने यानी कि ने को छोड़ करके और संबोधन हे अरे को छोड़ करके शेष सभी छह जो कारक चिन्ह होते हैं उनका प्रयोग किया जाता है। जैसे कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, ओके, इन सभी का उपयोग किया जाता है। इसी के आधार पर ये छह प्रकार के तत्पुरुष समास माने जाते हैं, यानी कि इनको हम ऐसे भी कह सकते हैं क्रम तत्पुरुष समास, करण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास, अधिकरण तत्पुरुष तत्पुरुष समास। ठीक, तो यहाँ पे क्या होगा कि पहली चीज कि इसमें दूसरा पद प्रधान होगा और दूसरी चीज कि जब हम इसका समास विग्रह करेंगे तो इसमें जो कारक के चिन्ह मिलेंगे हमें, ओके, कर्ता ने, ने नहीं मिलेगा, कर्म के लिए, ओके, कर्ता ने कर्म के लिए, अपादान से अलग हो गया ना। तो यहाँ पे देखिए, तो ये कर्ता ने कर्म को, करण से, तो ये जो कारक के चिन्ह है वो हमें यहाँ पर मिलेंगे। एग्जाम्पल देखिए, उदाहरण देखिए, विद्यालय, विद्या के लिए आलय, विद्या के लिए आलय, ये देखिए के लिए हमें मिल गया ना कारक चिन्ह, तो यहाँ पर तत्पुरुष समास है। राजपुत्र, राजा का पुत्र, कर्ता ने कर्म को करण से, तो यहाँ पे का के की ये संबंध में आ जाते हैं, राजा का पुत्र, तो यहाँ पर भी तत्पुरुष समास है। ऐसे मुंह तोड़, मुंह को तोड़ने वाला, यहाँ पर भी आपका तत्पुरुष समास होगा। ठीक, समझ में आया कि तत्पुरुष जो समास होता है उसमें दूसरा पद प्रधान होता है, और जब हम इसको अलग करेंगे तो कारक के चिन्ह आएंगे, कौन से को छोड़ करके, ने और हे अरे को छोड़ करके बाकी कारक के चिन्ह आएंगे, तो वहां पर तत्पुरुष समास होगा। उसके बाद तीसरा दिया गया क्रमधारय समास। क्रमधारय समास होते हैं, इसमें जो समस्त पद होता है वो प्रधान होता है समान रूप से, यानी कि समस्त पद है, पूरा पूरा जो पद है वही प्रधान होता है। इसमें पहला पद या पूर्व पद या उत्तर पद का कोई चक्कर नहीं होता। इसके लिए लिंग वचन भी समान ही रहते हैं। इस पद की विशेषता ये होती है कि इसमें पहला जो पद होता है वो विशेषण होता है और दूसरा पद विशेष्य होता है, यानी कि दूसरे पद की पहला पद विशेषता बताता है। जैसे यहाँ पे उदाहरण दिया गया नील कमल, नील कमल, नीला है जो कमल, ओके। चंद्रमुख, चंद्र के समान मुख वाला। अब देखिए जो यहाँ पे पहला पद है नील और कमल, अब कमल की विशेषता बता रहा है नील, यहाँ पे चंद्रमुख, मुख की विशेषता बता रहा है, उसकी चंद्रमा के साथ तुलना की गई है, की गई ना। तो यहाँ पे जो दूसरा पद है वो विशेष्य होता है और पहला पद उसकी विशेषता बताता है, तो उसे हम बोलते हैं क्रमधारय समास। ठीक, ये हो गए आपके तीन प्रकार के समास। उसके बाद चौथा आपका समास दिया गया वो है द्विगु समास। द्विगु समास है, इसकी पहचान करना काफी आसान होता है। द्विगु समास में पहला जो पद होता है वो संख्यावाचक होता है। ओके, कई बार ऐसा भी हो सकता है कि दूसरा पद भी संख्यावाचक हो, लेकिन हमेशा पहला पद है वो संख्यावाचक होता है। लेकिन विग्रह, एक और चीज भी है कि विग्रह करने पर समूह या समाहार का, यानी कि एक समूह का बोध होता है और किसी नए अर्थ का नहीं बोध होता। ओके, तो ये यहाँ पर होगा द्विगु, द्विगु समास। जैसे यहाँ देखिए चौराहा, अब देखिए पहला जो पद है चौराहा, चो मतलब चार, इससे संख्या का बोध हो रहा है, तो यहाँ पर द्विगु समास होगा। नवग्रह, नौ ग्रह, नव मतलब नौ हो गया, संख्या का बोध हो रहा है, तो यहाँ पर भी आपका द्विगु समास होगा। दो पैर, दो पैरों का समूह, तो यहाँ पर भी आपका द्विगु समास होगा। ठीक, जहां पर संख्या हो पहले पद में वहां पर द्विगु समास होगा। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि दूसरे पद में संख्या हो, तब भी द्विगु समास होगा। उसके बाद पांचवा आपका समास है वो है द्वंद्व समास। द्वंद्व समास जैसे कि नाम से पता चला, द्वंद्व मतलब एक तरीके से लड़ाई झगड़ा होना। इसका लड़ाई झगड़े का कारण क्या है कि इसमें दोनों ही पद चौधरी होते हैं, दोनों ही पद प्रधान होते हैं, दोनों पद अधिकतर एक दूसरे के विलोम भी होते हैं। ओके, और इनको अगर हम समास विग्रह करें तो और या फिर या का बोध होगा बीच में, ठीक। जैसे ठंडा गरम, ठंडा और गरम या ठंडा या गरम हो गया ना। अब ठंडा और गरम, इसमें से कोई भी ऐसा नहीं कह सकते कि वो प्रधान है वो प्रधान नहीं, दोनों ही प्रधान है। एग्जाम्पल और देखिए, सीताराम, सीता और राम, खरा खोटा, खरा या खोटा, अन्न जल, अन्न और जल, ओके, दिन रात, दिन और रात, माता पिता, माता और पिता, ओके। तो यहाँ पर दोनों ही पद प्रधान होते हैं, तो उससे उस जगह पर होता है आपका द्वंद्व समास, ठीक। द्विगु में क्या होगा, संख्यावाचक और पहला पद, द्वंद्व में क्या होगा, दोनों ही पद प्रधान हो गए। उसके बाद छठा आपका समास दिया गया। छठा समास होता है बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास में क्या होता है कि इसमें भी कोई भी पद प्रधान नहीं होता, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता, बल्कि इसमें कोई तीसरा पद है वो प्रधान होता है, तीसरा पद बनाते हैं जो प्रधान होता है। जैसे देखिए कि दशानन जो शब्द है, इसमें दस है आनंद जिसके, अर्थात रावण की बात की जा रही है जिसके दस मुख है। तो यहाँ पे देखिए कि कौन प्रधान है, दशानन का मतलब तीसरे व्यक्ति की बात की जा रही है, रावण। ऐसे ही नीलकंठ, नीला है कंठ जिसका मतलब शिव, ओके। तो यहाँ पर देखिए कि किसी तीसरे व्यक्ति की बात की जा रही है इनडायरेक्टली, तो वहां पर होता है आपका बहुव्रीहि समास, ठीक। तो ये हो गए आपके छह प्रकार के समास। पहला आपका अव्ययीभाव समास, इसमें पहला पद होता है वो आपका उपसर्ग होता है। तत्पुरुष समास, इसको अगर अलग अलग हम कर दें तो इसमें कारक के चिन्ह हमें मिलेंगे। कर्मधारय समास, इसमें एक विशेषण होता है, दूसरा पद विशेष्य होता है, दूसरे पद की पहला पद विशेषता बताता है। द्विगु समास, इसमें पहला पद संख्यावाचक होता है। द्वंद्व समास, इसमें दोनों ही प्रधान दोनों ही चौधरी होते हैं। बहुव्रीहि समास, इसमें किसी तीसरे पद की बात की जाती है, ठीक। ये हो गया हमारा समास। अब इसी पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न दिए गए, चलिए उनको हल करते हैं। तो दो आसान से टास्क दिए गए। पहला जो हमारा टास्क है, निम्नलिखित समस्त पदों का समास विग्रह करके समास का नाम लिखना हमें, ठीक। इनका हमें समास विग्रह करना है और समास का नाम लिखना है। जैसे माता पिता, माता और पिता, और यहाँ पे समास कौन सा, द्वंद्व समास है। आशुतोष, आशुतोष मतलब शीघ्र प्रसन्न होने वाला, अर्थात शिव जी, यानी कि किसी तीसरे की बात की जा रही है, तीसरे पद की बात की जा रही है, तीसरा पद प्रधान है, तो यहाँ पे बहुव्रीहि समास होगा। दाल रोटी, दाल और रोटी, यहाँ पे भी द्वंद्व समास है क्योंकि दोनों ही पद एक समान रूप से प्रधान है। राजा, राजपुत्र, राजा का पुत्र, यहाँ पे तत्पुरुष समास है। पंच तत्व, यहाँ पे देखिए पंच तत्व, तो यहाँ पर पांच संख्या आ गई ना, पांच तत्वों से बना, तो यहाँ पे द्विगु समास है। लंबोदर, लंबा है उदर जिसका, अर्थात गणेश जी की बात की जा रही, तो यहाँ पे बहुव्रीहि समास होगा। भरपेट, पेट भर कर, यहाँ अव्ययीभाव समास है। देखिए भर पेट, जो भर है ये क्या है, ये उपसर्ग है, उपसर्ग हो गया ना, तो यहाँ पर आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा।
ये हो गया आपका पहला टास्क। उसके बाद दूसरे टास्क को देखते हैं। दूसरा टास्क है हमें समास विग्रह करके समास का नाम भी बताना है, जैसे नौ रात्रियों का समूह, ओके, यानी कि समास विग्रह का हमें समस्त पद बनाना है, ठीक, और उसका नाम भी लिखना है। नौ रात्रियों का समूह, तो इसका हो जाएगा नवरात्र और समास हो जाएगा हमारा द्विगु समास, क्योंकि यहाँ पे पहला पद संख्यावाचक है। शक्ति के अनुसार यथाशक्ति, यहाँ पे अव्ययीभाव समास है क्योंकि यथा यहाँ पर उपसर्ग है। देश के लिए भक्ति, देशभक्ति, यहाँ पे तत्पुरुष समास है, के लिए ही देखिए कारक के चिन्ह है ना, तो यहाँ पे तत्पुरुष समास है। दो सूतों का समूह, दुसूती, ये यहाँ पर आपका द्विगु समास होगा, संख्यावाचक है पहला पद। रथ चालक, रथ को चलाने वाला, यहाँ पे तत्पुरुष समास है, ठीक। धनहीन, धन से हीन, यहाँ पर भी तत्पुरुष समास है, ठीक। तो ये हो गया हमारा दूसरा टास्क। ये थी हमारी आज की बेहद आसान सी वर्कशीट। उम्मीद करता हूँ सब कुछ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो, ये वर्कशीट अच्छी लगी तो इस वीडियो, इस वर्कशीट को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।